भारत का सबसे खतरनाक जी हाँ आपने थंबनेल में जैसा देखा भारत का सबसे खतरनाक बगेडी का मीट जिसे खाने से आपको 5 साल तक की जेल तथा 50,000 रुपए तक का जूर्माना भी हो सकता है तो आईए वीडियो को सुरू करने से पहले आप सभी का हमारे चैनल फूट ट्रेवल पे स्वागत है इंडियन वाइड लाइप प्रोटेक्शन एक्ट के तहत जंगली पेर पोधे पक्षी तथा जानवरों का सिकार करता खरीदना बेचना पूरी तरह से बैन है ऐसा करने पे आपको 5 साल तक का जेल तथा 50,000 तक का जुरुमाना हो सकता है फिर भी बगेरी जैसे पक्षियों का खरीद बीक्री और व्यापार चालू है जो आए दिनों हम विभिन प्रकार के न्यूज पेपरों के माध्यम से हमें देखने को मिलता है तथा यूट्यूब पे भी बहुत सारी वीडियो एवलेबल है जो बगेरी को बनाने और बेचने के बाड़े में बताते हैं जो आपको अभी दिखाया जाएगा यह वीडियो यूट्यूब पर पहले से एवलेबल है जिसमें आप देख सकते हैं कितनी क्रूरता से इन पंक्षियों का व्यापार चल रहा है यूट्यूब पे अवलेबल यह एक दूसरा वीडियो है जिसमें बगेरी को बनाना दिखाया गया है जो कि एकदम लॉक है एगेंस्ट है सबसे पहले कडाही में टेल को करम किया गया है फिर तेज पत्ते और सूखी लाल मिर्श को डाल कर इसे थोड़ा ब्राउन किया गया फिर इसमें कटे वे प्याश को डाल कर इसे ब्राउन होने तक फ्राई किया जाएगा जब यह हलका ब्राउन गोल्डन कलर का होगा तो फिर इसमें मसालों को डाल कर अच्छे तरह से fry किया जाएगा या double tempering technique से बना जाता है जिसमें first tempering इस तरह से किया जाता है जो लगबख सभी होटल और धाबू में भी किया जाता है first tempering complete होने के बाद इसमें meat को डाला गया और इसे fry कर लिया गया और यहां हमारा first tempering complete होता है और second tempering होटल में order देने के बाद किया जाता है तो वो आपको हम होटल पहुच कर दिखाएंगे तो इसी करम में हमें पता चला है कि हमारे सहर के होटलों और धाबू में भी बगेरी परोसा जा रहा है तो क्या यह सच में बगेरी परोस रहे है अगर यह बगेरी नहीं परोस रहे है तो फिर क्या परोस रहे है अगर हां बगेरी परोस रहे है तो फिर यह कैसे परोस रहे है आईए चलते हैं आपको पूरी वीडियो दिखाएंगे यह बगेरी है तो आखिर कैसे है अगर नहीं है तो फिर बगेरी के बदले वह क्या है तो चलिए चलते हैं कि बटर भया हलका ही डालियागा इसमें एक ना और अजब आप फ्यूं लेगा हमारे और देने के बाद सेकेंड टेंपरिंग इस्टार्ट हो चुका है तो आपको दिखाते हैं यह कैसे होता है कि आज दिखा देजागा सुद्धर से इंढ़ाता था उसमें करी कुल दूख संलेकिया प्राइख वाए ओस स्क्षण्ध का अबाद स्टार przyszता है कोको चापक का तो अमाज़र चुक क्वआश्धर शुक का तक हैं रिदान झालियाओ, क्क्षणोट का यहरं जख गल सबूग कर एच्ग नह है जबाद यह स्ग्कों रहे हो जीरा और लहसुन कपेश्ट अब यहां फर्स्ट टेंपर्ट किये गए मीट को डाला गया और सेकेंड टेंपरी कम्प्लीट किया जाएगा अब शाएगा बता दिए पिए बागेडी के बाड़े में पेश्ट बीड आप टोड़ा अब दो अब आप बगेरी के बाड़े में कैसा क्या होता है कब मिलता है मतब कब से कब किसिस मुंत में मिल जाएगा ये कितने से कितने मन तक मिलता है बीच में गैज आपने देखा हमारे बगेरी के बाड़े में पूछने पर हदल मालिक ने किस तरह से अपने स्टाफ को रोका और उन्होंने बताया कि हम पटेर खिलाते हैं आप बगेरी के बाड़े में क्यों पूछ रहे हैं तो अब यह कुछ भी बताने को त्यार नहीं है फिर भी हम ट्राय करते हैं इसे कुछ पूछने की चलिए चलते हैं और एक दू मेरे के बाड़ से तो मिलना बंद हो जाएगा कभी भी बंद हो तक है गड़मी पढ़ना पर शुगा है जनरली ठंडे में पाया जाता है और इसमें गड़मी भी बहुत है गाइस फाइनली काफी चान मीन के बाद हमें पता चला कि यह सच में बटेड ही है बगेडी नहीं है तो इसे खाने में कोई प्रॉब्लम नहीं है तब हम भी इसे टेस्ट करेंगे और आपको बताएंगे यह कैसा लगता है फाइनली हमें तयार है तब हम चकने वाले इन्हें हम इस्टर आरित जी यह आ गया हमारा रोटी और अब हम रोटी और यह आपको चक कर बताते हैं कि यह कैसा लगता खंड में इसको गाजा माना जाता है मीटों को सबसे बेस्ट मीट में इसको गिना जाता है और कुछ मेंने बचे वे हैं इसे बाद से मिलते हैं बदाई आपको खाने पर हमारे वीडियो में बने रहीएगा आप लोगों ने देखा वो बगेरी के नाम पे किस तरह से बटेर खिला रहे हैं लोगों को और लोग भी बटेर को बगेरी समझ के अंधा धून खा रहे हैं हमने होटल वाले से पूछा कि आप ऐसा क्यों कर रहे हैं आप डायेक्ट बताईए कि हम बटेरी बना रहे हैं ऐसे बटेर जो छोटे आकार के होते हैं उनको बगेरी के नाम पे लोग उन्हें खडिते हैं और जब लोग पूछते हैं तो उन्हें डायेक्ट बताते हैं यह बगेरी नहीं बटेर है पर लोग जो डारेक्ट आते हैं वो इसे अपनी स्वेक्षा से खाते हैं तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है तो हमारे भारत में बहुत सारे ऐसे राज्ज हैं जिनमें बटेर पालन के लिए उनको बहुत सारे सबसीडी दिये जाते हैं इसे 36 सरकार में 90 परसेंट तक सक्सीरी देने का एलान किया है इसके तो हम आपको फिर से बताना चाह रहे हैं हम कोई भी ऐसे पक्षी जानवर और पेर पोधे जो कानूनी रूप से अवैध हैं कि खाने बेचने और पकरने पर पुई तरह प्रतिबंद है पिल्कुल प्रोमोट नहीं करते हैं जो सरकारी कानून के अनुसार अवैध है तो आप लोगों से भी विनब्र निवेधन है कि ऐसे जीव जन्तु पेर पोधे और पक्षियों को सेवन ना करें धन्यवाद अगर आप लोग ने अभी तेक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर ले और इस वीडियो को लाइक कर दे